Welcome back friend, मैं हूं मानिक पाइक और मेरा साथ कनेक्टेड रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आज डिस्कस करेंगे Google Dynamic Search Ads, जो यहाँ पर आपको पूरा step by step Google ad tutorial in Hindi में सीखने को मिलेंगे। फ्रेंड, आप जानते हो कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा Google Ads Tutorial के नहीं, इसके साथ साथ आपको digital marketing like S S M P P C, Google ads tutorial और इसके साथ साथ आपको फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और एसईओ के ऊपर भी आपको डिजिटल मार्केटिंग जितना सारे पैकेजेस, वेबसाइट डिजाइन और डेवलपमेंट मार्केटिंग के ऊपर भी आपको ऐसा ही आपको सीखने को मिलेंगे। तो ये चैनल आप पहली बार देख रहे हो तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए एक साथ मिलकर शुरू करते हैं और समझ लेते हैं कि actually Google dynamic search ad क्या है और ये कैसे तरीके से काम करता है। तो लॉजिक यहाँ पर जो डिस्कस करने की यही बात है कि अगर आपके पास ऑलरेडी बहुत एक बड़ा ई कॉमर्स साइट है तो आप इसको इस्तेमाल करके ज़्यादा से ज़्यादा आप फायदा ले सकते हो। डायनेमिक एड्स कैंपेन जो है ये आपको गूगल आपको ज़्यादातर ज़्यादा ऑटोमेटिकली एक सिस्टम के तरह आपको ऐड दिखाता है और इसके लिए आपको सबसे ज़्यादा जो बड़ा बेनिफिट है, मान के चलिए मैं यहाँ पर आपको थोड़ा एग्जांपल के दिखा दूँ तो आपको शायद कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं आपको सामने में एक वेबसाइट रखना चाहता हूँ जिसका नाम ही है अमेजन डॉट इन। आप जानते हो मैं इसको प्रमोशन नहीं करूँ, बस आपको एग्जाम्पल के द्वारा ये सारे चीज़ दिखाने के लिए मैं आपको कोशिश करूँ। तो फ्रेंड, आप जानते हैं कि ऑनलाइन शॉपिंग साइट होने के नाते अमेजन के अंदर या फ्लिपकार्ट के, स्नैपडील और भी जितना बड़े बड़े ई कॉमर्स साइट है उसके अंदर बहुत सारे जो प्रोडक्ट होता है वो प्रोडक्ट के लिए एक बड़े एड कैंपेन या वो सारे मॉनिटरिंग और कंट्रोल करने के लिए तो बड़े बड़े लोगों को या इतना बड़े टीम तो हायर नहीं कर सकते अगर आप कंपनी के पैसा सेव करना चाहते हो, राइट। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, एक एड कैंपेन चलाने के लिए आपको डायनेमिक सर्च एड कैंपेन की जरूरत होगा और आपको इसको हेल्प लेना होगा। ये डायनेमिक एड उन लोगों के लिए है जो एक्चुअली बड़ा वेबसाइट बना तो लिया और उसके साथ साथ वो हर एक प्रोडक्ट के लिए अलग अलग टाइप के एड कैंपेन चलाना उसके लिए बहुत टाइम लॉस होने के बाद है। तो अगर आप टाइम टाइम सेव करना चाहते हो तो मैं आपको सजेशन करूंगा कि आप अगर डायनेमिक जो एनेबल डायनेमिक सर्च एड है वो आप क्लिक कर दीजिए और आपका जो एंटर जो डोमेन है वो आप यहाँ पर भी क्लिक कर दीजिए। तो फॉर एग्जांपल कर मैं यहाँ पर एक एग्जांपल के द्वारा मैं एक वेबसाइट ले सकता हूँ, जैसे मैंने ये वेबसाइट के एड कैंपेन चलाना चाहता हूँ और ये मेरा ई कॉमर्स साइट है। ज़्यादा से ज़्यादा एक्चुअली डायनेमिक वेबसाइट बहुत बड़ा वेबसाइट के लिए होता है। अगर आपको वेबसाइट चार पेज या पाँच पेज या दस पंद्रह पेज के अंदर है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा डायनेमिक जो सर्च रिजल्ट एड्स के लिए होता है वो आप इग्नोर कर सकते हो, मतलब इसको जरूरत नहीं है। अगर आपको वेबसाइट ई कॉमर्स साइट और बड़ा बड़ा साइट और बहुत सारे प्रोडक्ट लिस्टिंग है उसके अंदर, तो आप डायनेमिक सर्च एड की हेल्प ले सकते हो। अब बारी और जो क्वेश्चन यहाँ पर चला जाता है कि डायनेमिक सर्च एड कैसे तरीके से काम करते हैं, तो बस कुछ जरूरत नहीं है। अगर आप एक गूगल एड्स ये जो टूल्स है ये अगर आप ओपन कर लेंगे न्यू गूगल एड्स, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे कि डायनेमिक सर्च एड जो टारगेट रिलेवेंट और success automatically based on your website then use headline automatically. तो फ्रेंड यहाँ पर छोटा सा एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दिया है, अगर आप इसके बारे में और भी पढ़ाई करना चाहते हो तो यहाँ पर लर्न मोर क्लिक करके आप ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हो।
अब बारी आती है कि यहाँ पर तो आपको बता दिया कि रिलेवेंट सर्च ऑटोमेटिकली बेस्ड और इसके साथ साथ आपको जो वेबसाइट टाइटल, मेटा डिस्क्रिप्शन और आपका वेबसाइट का जो कंटेंट रिलेटेड है वो रिलेटेड के हिसाब से आप एक एड कैंपेन गूगल अपना आप डिसाइड कर, करता है, राइट। तो मान के चलिए मैं यहाँ पर इको जो है इको साउंड सिस्टम में खरीदना चाहता हूँ, तो E C O echo, right, echo speaker, S P speaker, तो मैं इको स्पीकर मारूंगा तो आपको शायद पता चलेगा अमेजन के जो इको है ये सारे के सारे चीज आपको ऐड देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड आपको क्या लगता है कि हर एक प्रोडक्ट के लिए अमेजन अलग-अलग लोगों के लिए मॉनिटरिंग करने के लिए सारे चीज ये करने के लिए क्या कोई लोगों को हायर किया? नहीं फ्रेंड, इसके एक रिलेवेंट है कि गूगल अपने आप समझ जाता है कि इसका जो रिलेटेड जो वेबसाइट है ये वेबसाइट के हिसाब से एक लैंडिंग पेज वो बना देता है। तो ये होता है इको पेज। तो अगर आपको वेबसाइट के रिलेवेंट की जो टाइटल है, जैसे मान के चलिए यहाँ पर जो टाइटल है वॉल न्यू इको डॉट और स्मार्ट स्पीकर, तो ये टाइटल के हिसाब से और इसके अंदर जो कंटेंट है इको प्लस, ये हिसाब से गूगल अपना आप डिसाइड कर लेते हैं कि आपका वेबसाइट के एग्जैक्टली कौन सा वाला कीवर्ड जो यूजर सर्च कर रहे और आपको रिलेवेंट अगर एड मैच हो जाता है तो गूगल अपना आप आपका ऐड दिखाना शुरू करते हैं। पर हाँ, यहाँ पर जो पर्टिकुलरली आपका जो वेबसाइट के लिए बेस्ट जो कीवर्ड है और जो यूजर ज्यादा से ज्यादा सर्च करते हैं उसके रिलेवेंट के हिसाब से आपका एड कैंपेन चलने लगता है। तो फ्रेंड आप ये थोड़ा सा समझ सकते हो और इसके साथ साथ आप चाहे तो बाय डिफॉल्ट इंग्लिश लैंग्वेज या कोई भी आपको जो लैंग्वेज पसंद है वो कर सकते हो और टारगेट भी कर सकते हो। तो डायनेमिक साइट के अगर आप एड कैंपेन चल रहे हो तो बेसिक लेवल के आप इंग्लिश में रहने दीजिए, ऑटोमेटिकली वो हो जाएगा प्रोडक्ट के। और अगर आपकी ये तीनों में अगर आप सिलेक्ट जो टारगेटिंग सोर्स है ये ज्यादातर जो है कि अगर आपको वेबसाइट के गूगल इंडेक्स किया है वो पेज, तो ज्यादा से ज्यादा ये एड कैंपेन अगर शो हो जाएगा। आप जानते हो कि इसके साथ साथ आपको वेबसाइट इंडेक्स करने के लिए रोबोट डॉट टी जो है वो प्रोग्राम आपको वेबसाइट के अंदर रखना होगा, राइट। अगर ये नहीं होगा और आपका वेबसाइट अभी तक गूगल इंडेक्स नहीं किया तो वो आपको एड शो नहीं करवाएगा। तो फ्रेंड आप जानते हो कि मैं एक प्रोफेशनल डिजिटल मार्केटर हूँ, जहां पर मैं S E O, S M O, PPC, Google ad और इसके साथ साथ आपको डिजिटल मार्केटिंग के सर्विस रिलेटेड जो social media marketing, Facebook, Twitter, इसके ऊपर मैं काम करता हूं। तो अगर आपको बिजनेस के लिए मुझे हायर करना चाहते हो तो यहाँ पर जो नंबर है ये नंबर कॉल करके भी मेरा साथ बातचीत कर सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं गूगल एड्स के ऊपर बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ, ये 21, 2090 ऐसा ही तो बहुत सारे वीडियो। तो अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज आप गूगल पे यहाँ पर यूट्यूब पे जाके आप मेरा नाम लिख दीजिए और नाम लिखने के बाद आपको सामने में जब भी मेरा नाम शो हो जाएगा तो प्लीज आप घंटे बटन दबाकर या से सब्सक्राइब बटन और ये सारे चीज दबाकर मेरा सपोर्ट कीजिए। आप जानते हैं यहाँ पर ऑलरेडी टू थ्री, थ्री वीडियो है और मैं जितना सारे वीडियो के शेयर की हूँ डीप लर्निंग के ऊपर मैंने वीडियो शेयर कर दिया। तो मैं आपको ये प्रॉमिस कर, कर सकता हूँ कि ज्यादातर ज्यादा जो यहाँ पर जो ट्यूटोरियल क्लास है पूरा कंप्लीटली सीरीज आपको मिल जाएगा और वो भी आपको बिल्कुल हिंदी में सीखने को मिलेंगे। तो अपना लैंग्वेज हिंदी में सीखने को इतना सारे अपॉर्चुनिटी और नया नया जो ट्यूटोरियल क्लास जो आपको इन फ्यूचर जॉब ओरिएंटेड और आपका बिजनेस के लिए इतना बेनिफिट दे सकते हैं, तो प्लीज ये चैनल आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज इन फ्यूचर आपको और भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन एडुकेटेड रिलेटेड जो टेक्निकली एजुकेशन होता है वो आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड यही था डायनामिक एड कैंपेन के ऊपर। अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपको बुरा लगता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड थैंक यू, आपने इंपॉर्टेंट टाइम दिया इसलिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुशी रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।